श्री भक्तमाल में भगवान जी की माया को जीत लेने वाले भक्त श्री दक्ष जी। दक्ष जी ब्रह्मा जी के अंगूठे से उत्पन्न हुए। संभव मनु की कन्या प्रसूति दक्ष पत्नी थी। प्रजापति दक्ष ने क्षीर सागर के उत्तर तट पर स्थित होकर के देवी जगदम्बिका की पुत्री रूप में प्राप्त करने की इच्छा तथा उनके प्रत्यक्ष दर्शन की कामना से उन्हें हृदय मंदिर में विराजमान करके कठिन तप किया। उनकी सात्विक आराधना से संतुष्ट होकर के परा अम्बा ने दर्शन देकर के पुत्री होने का वचन दिया। साथ ही यह भी कह दिया कि यदि कभी मेरे प्रति तुम्हारा आदर भाव घट जाएगा, तब उसी समय मैं अपने शरीर को त्याग करके अपने स्वरूप में लीन हो जाऊँगी। दक्ष ये सोचकर बहुत प्रसन्न रहने लगा कि देवी शिवा मेरी पुत्री होने वाली है। सृष्टि विस्तारार्थ ब्रह्मा जी की आज्ञा से दक्ष प्रजापति ने पंचजन प्रजापति की असिक्नी नाम की कन्या को पत्नी रूप में स्वीकार कर हर्यश्व संज्ञक दस हज़ार पुत्र उत्पन्न किए। पिता की आज्ञा से उत्तम सृष्टि के उद्देश्य से वे हर्यश्वगण नारायण सरोवर पर जाकर के तप करने लगे। इन्हें अधिकारी जानकर के देव ऋषि नारद जी ने आत्म तत्व का उपदेश देकर के नवृत्ति परायण बना दिया। तत्पश्चात दक्ष ने शबलाश्व संज्ञक एक हज़ार पुत्र उत्पन्न किए, किंतु श्री नारद जी ने इन्हें भी पूर्ववत ही परमार्थ पथ का पथिक बना दिया। अब की बार दक्ष ने कुपित होकर के श्री नारद जी को शाप दे दिया कि आज से तीनों लोकों में विचरते हुए तुम्हारा पैर कहीं स्थिर नहीं रहेगा। नारद जी ने इसे भगवान जी की इच्छा ही मान करके शाप शिरोधारी कर लिया। श्री दक्ष जी ने प्रसूति के गर्भ से 24 कन्याएँ उत्पन्न करके उन्होंने बड़ी प्रथम तेरह कन्याएँ धर्म को ब्याह दी। शेष ग्यारह में से एक अग्नि को, एक शिव को, एक पितृगण को ब्याह दी और अन्य आठ मारीचि, अत्रि, अंगिरा, पुलस्त्य, पुलह, क्रतु, वशिष्ठ, भृगु, इन आठ प्रजापतियों को ब्याह दी। प्रसूति की कन्याओं द्वारा विशाल वंश परंपरा त्रिलोकी में फैल गई। प्रजा की वृद्धि का कार्य जैसा दक्ष द्वारा हुआ, ऐसा किसी से नहीं हुआ, इसलिए ब्रह्मा जी ने इन्हें प्रजापतियों का नायक बना दिया।
अति प्राचीन काल में एक बार विश्व श्रेष्ठाओं ने एक यज्ञ किया था, जिसमें समस्त परम ऋषि, देवता, मुनि और अग्नि आदि अपने अपने अनुयायियों सहित आकर के उपस्थित हुए। जब सूर्य के समान तेजस्वी दक्ष उस समय वहाँ आए तो दक्ष को देख करके उनके तेज से प्रभावित और धर्षित चित्त होकर के श्री शिव जी और ब्रह्मा जी को छोड़ करके अन्य सभी देवगण, ऋषिगण आदि सदस्यगणों ने अपने आसनों से उठ करके सम्मान किया। दक्ष अपने पिता ब्रह्मा जी को प्रणाम करके और उनकी आज्ञा पा करके उनके दिए हुए आसन पर बैठ गए। दक्ष ने यह देखा कि शिव जी आसन पर बैठे ही रहे, उठकर उन्होंने सम्मान नहीं किया। उनके इस व्यवहार से अपना अपमान समझ करके क्रूर दृष्टि से उनकी ओर देखा और इस महासभा में भी ही उनको बहुत दुर्वचन कही और पछताने लगे, मैंने केवल ब्रह्मा जी के कहने से ही ऐसे पुरुष को अपनी सुंदरी सादी भोली भाली कन्या दे दी। दुर्वचन कहकर के दक्ष ने श्री शिव जी को शाप भी दिया कि देव यज्ञों में इंद्र उपेंद्र आदि देवगणों के साथ मैं यज्ञ का भाग ना पाई। श्री शिव जी कुछ भी नहीं बोले। शाप देकर अत्यंत क्रुद्ध होकर दक्ष सभा से निकलकर अपने स्थान को चले गए। यह जानकर कि दक्ष ने शाप दिया है, नंदीश्वर को बड़ा ही क्रोध हुआ और उन्होंने दक्ष तथा उन ब्राह्मणों को जिन्होंने दक्ष के कुवाक्यों का अनुमोदन किया था, घोर प्रतिशाप दिया कि यह दक्ष दे अभिमानी है, देह को ही आत्मा समझता है, अविद्या को विद्या जानता है, विशेष सुख वासनाओं में आसक्त होकर के कर्म कांड में रत रहता है। अतः यह जड़ पशु है, पशुओं के समान ये स्त्री लंपट हो और इसका मुख शीघ्र बकरे का हो। ये सदा तत्व ज्ञान से विमुख रहे। इस प्रकार परस्पर शाप देने के बाद श्री शिवजी भी अपने गणों सहित वहाँ से चल दिए। कालांतर में दक्ष ने रुद्र का अपमान करने के लिए ही बृहस्पति उत्सव नामक यज्ञ किया। यज्ञ में शिव का अपमान दे करके सती ने शीत त्याग कर दिया। सती के तन त्याग को सुनकर के श्री शिव के गणों ने दक्ष का यज्ञ विध्वंस कर दिया। शिवजी का अपमान करने वाले देवताओं तथा सदस्यों को समुचित दंड दिया। गण नायक वीरभद्र ने दक्ष के सिर को मुड़ोड़ करके धर से लग कर यज्ञ की दक्षिण अग्नि में डाल दिया, मानो इससे होम कुंड की पूर्ण आहुति की। अंत में यज्ञशाला को जला करके शंभुगन कैलाश को लौट आए। श्री ब्रह्मा जी की सलाह से सभी देवता ब्रह्मा जी को भी साथ लेकर के कैलाश पर गए। स्तुति और प्रार्थना करके भगवान शिव को प्रसन्न किया। शिव जी ने कहा, प्रजापति, भगवान की माया से मोहित हुए दक्ष जैसे न समझों के अपराध की ना तो मैं चर्चा करता हूँ और न याद ही। मैंने तो केवल सावधान करने के लिए ही थोड़ा सा दंड दे दिया। तत्पश्चात शिव आज्ञा अनुसार दक्ष के धड़ से बकरे का सिर जोड़ दिया गया। श्री शिव जी की कृपा से दक्ष सोकर जागे हुए के समान भी उठे। दक्ष का हृदय शुद्ध हो चुका था। श्री शिव के प्रति श्रद्धा का सिंधु उमड़ पड़ा और बड़े ही विनीत भाव से उन्होंने शिव की स्तुति की। इसके बाद पुनः यज्ञ आरंभ किया गया, जिसमें यज्ञ पुरुष भगवान विष्णु ने साक्षात प्रकट होकर के दक्ष को ज्ञान उपदेश देते हुए शिव ब्रह्मा तथा स्वयं में तात्विक एकता का निरूपण किया। सबने भगवान जी की स्तुति की। यज्ञ स आनंद संपन्न हुआ। मैंने इस शरीर से शिव का अपमान किया है, ये विचार करके गलानी में भर करके प्रजापति दक्ष ने अपना वह शरीर त्याग करके प्रचेता गण के मारीशा नाम की पत्नी के गर्भ से पुनः जन्म लिया। इन्होंने जन्म लेते ही अपनी कांति से समस्त तेजस्वियों का तेज छीन लिया। श्री ब्रह्मा जी ने इन्हें पुनः प्रजापतियों के नायक पद पर अभिषिक्त कर दिया। ये कर्म करने में बड़े दक्ष थे, इसी से इनका नाम दक्ष हुआ। भगवत आराधना पूर्वक इन्होंने सृष्टि का विस्तार एवं संरक्षण किया।